अलो फ्रेंड्स आपका अपनी चैनल काव्या जानी और कवन जानी में स्वागत है आज मैं आपको ये टोप लेगिन्स और ये पैंट तीनों का यूज करके कुछ बनाऊंगी तो आप मेरी वीडियो अन तक जरूर देखना और आपको वीडियो पसंद आए तो फ्री में सब् सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी कर देना चलो अब हम बनाना शुरू करते हैं मैंने ये टोप की यहां से सीलाई निकाल ली है नीचे से और उपर से भी इसे निकाल ली है सीलाई सोल्डर का वह सब लग कर दिया है मैंने और ये पैंट का है वह भी मैंने उपर का बेल्ट और जेव वगेर आती है वह सब निकाल ली है और ये चारे से लंबे लंबे पीस मेंने बना लिये है उसके ऐसे दो ये तीन ये चार पीसे से लंबे लंबे काट लिये है मैंने और और ये उसकी टाई आती है यहां की वह भी मै मैंने इसे निकाल दी है और ये दो ऐसे रेक्टेंगल मैंने बना लिया है उसका उपर का वो जो बचा था उसमें से दो रेक्टेंगल काट लिया है मैंने वो रेक्टेंगल काटे थे वो ब्लेक पैंड से वो इधर लगा दी है प्ति बना के यहां भी लगा दिया है और यहां पिछे से लगा दिया है यह solder के पिछे से लगा दिया है तो आप दोनों और पहन सकते है इधर भी पहन सकते है इधर से भी पहन सकते है और यहां मैंने इसे बटन लगा दिये है तो आप आगे भी पहन सकते है पिछे भी पहन सकते है और यह बहुत अच्छा दिखता है अब हम उसमें और कुछ करेंगे वो आप आगे देखिए मैंने जो चार हिस्ते पेंट के किये थे उसकी फिल बना के यहां लगा दी है और यहां सीलाई कर दिया है आप वो यह बटन वाला भाग है यह देखिए यह बटन है वो भी आगे रखके पहन सकते है देखिए मैंने यह लेगिंस को यहां से काट लिए है यह सब सिलाई निकाल दी है और यहां ऐसे बलेक पति लगा दी है और यहां नीचे भी ऐसे वो बलेक पति लगा दी है अब मैं उसका क्या nochmal करती हूँ वो आप आगे देखिए आपको वीडियो के निचे ब्लू टैस जैसा दिख रहा होगा हैस्टेक कावयाजानी एंड कवन जानी वो मेरी चैनल आप उस पर दबाऊगे तो मेरी चैनल खुल जाएगी कावयाजानी एंड कवन जानी तो आप उस पर दबाईए और फिर सब्सक्राइब कीज़े लाइक कीज़े और अब सब्सक्राइब होगा तो सब्सक्राइब उड़ाएगा उसके बाद एक बेल आईकोन जैसा या फिर गंटी जैसा एक निशान आएगा उस पर दबाईएंगे तो आपको मेरी वीडियो जब भी मैं रखूंगी तब आपको पहले ही सबसे पहले आपको वो मेरी वीडियो पहुच्चाएगी देखिए मैंने जो लेगिंस का बनाया था उसका एसा टोप बन गया है देखिए कितना सुन्दर दिख रहा है ना आप भी इसे बना के देखिए और उसको दुसरी तरव भी पहन सकते हैं वो में आपको आगे दिखाती हूँ देखिए ये हमारा डिजेनर टोप बन के तयार हो गया है पहले मैंने वो उपर वाली टोप बनाई थी और बाद में लेगिंस से टोप बनाई थी आप दोनों टोप को साथ में भी पहन सकते हैं और अलग-अलग भी पहन सकते हैं पिछे से भी ये देखिए पिछे से भी अच्छा दिख रहा है देख सकते हैं देखिए मैं नदिक से दिखा रही हूँ आपको कितना सुन्दर दिख रहा है और ऐसे आगे भी ऐसे अच्छा दिख रहा है आप ऐसे भी पहन सकते हैं दोनों को अलग-अलग भी पहन सकते हैं साथ में मिला के भी पहन सकते हैं तो यह ल झाल झाल